एक एंकर जोड कर बता रहा था कि प्रधान मंत्री 100 घंटे काम कर सकते हैं तो युवाज 70 घंटे काम क्यों नहीं कर सकते हैं जो आरोब विपक्ष लगा रहा था कि आप ED का राजनेते के इस्तमाल कर रहे हैं उस आरोब की स्विकृती वो संसद में कर रहे थे इनका काम आपको सूचना देना नहीं है बलकि यहां की सूचना कहीं और ना पहुंच जाए उसे रोकना है यह सूचना के लठायत हैं यह सारे अच्छा शब गुंडा लगता है लेकिन ठीक नहीं लगता है क्योंकि गुंडों वो कहीं और भी उसके कहीं सारे अर्थ निकल आते हैं तो इसलिए आप देखेंगे कि वो जनता को धंकाता है यहीं पे जब उलम्पिक पदक विजेता महिलाएं प्रदर्शन कर रही थी कहा करती थी कि हमारा इंट्रिव्यू लेने तो बहुत लोग आते हैं पर दिखता कहीं नहीं है उन्हें नहीं दिखाया गया और जब किसान आंदोलन करने गये तो बिना जाने परताल किये मीडिया ने जट से उन्हें आतनकवादी कह दिया यह कभी नहीं हुआ जिन्हें अन्हें दाता कहा जाता था जेल जाना पड़ेगा अब तो पी-म सहब को रवीश कुमार जी ने नींद जोडा रखी है उनकी देखिए दुनिया गवाह है सिंस टाइम इममोरियल मोदी जी अमिट शाह रवीश कुमार जी से घबराते हैं जब गुजरात के चीफ मिनिस्टर मोदी जी थे ना तब भी रवीश जी उन पर सवाल उठाते थे और आज भी कोई कमी नहीं छोड़ते मैं इधी शर्मा इंडिया से और मोदी जी का दोगला पना तो तभी सिध हो गया था जब 2002 के गोधरा कांड के बाद उनसे उसकी accountability मांगी गई पूछा गया कि कौन जिम्मेदार है क्यों हुआ ये सब और उन्होंने कोई answer नहीं दिया and everybody knew who was the reason behind it खेर जो तब ना जागे वो अब जाग जाओ जो अब भी ना जागे उनका तो भई भगवान ही मालिक है कि क्या होगा जबरदस्ती का धेर सारा tax हम देते रहते हैं सरकारी मीडिया को हम absorb करते रहते हैं और फिर भी अंधभकतों को अकल आती नहीं जो ऐसी सरकार को support करे वो खुदी के पैरों पर कुलाडी मार रहा है और रवीश कुमार जी देश के best ever journalist है उनसे बेटा पत्रकार कोई नहीं है सब जो सचे पत्रकार हैं उनको नमन करते हैं जब भी उन्हें देखती हूं उन्हें सुनती हूं जहरा खिल उठता है कि देखो ये जिन्दा है हमारे देश में कितनी सुकून की खुशी की बात है ये लिविंग लेजेंड तो ऐसे महान इंसान को चलिए हम एक बार सुनते हैं कि क्या संदेश उन्होंने डाइजेक्ट मोदी जी को दिया है भया देश के प्रधान मंत्री को खुला संदेशा दिया है वो भी एक भारी भीड में खड़े हो करके So let's listen to him and then we'll talk more पदानी किसानों के लिए तितनी अलंकृत शब्दावलियां विच्सित कर दी गई थी कि ये हैं वो हैं उन्हें एक जट्टे में आतंकवादी कह दिया गया आंदोलन जीवी कह दिया गया तो उन्हेंने साफ कर दिया कि अब हमें इनसे अपनी शक्ति नहीं चाहिए तो जब मीडिया जनता का ही विरोधी हो जाए विपक्ष का विरोधी हो जाए तो उससे उमीद करना कि वो किसी तरह से सम्विधान का पालन करेगा अपने खाली समय को बरबाद करना है मैं तो नहीं करता लोगतंत्र विरोधी होने के लिए जरूरी था कि मीडिया, जनता और विपक्ष दोनों को बाहर कर दे अपनी परिभाशा से और अपने काम से उसने कर दिया इसलिए 2014 सिर्फ तारीख नहीं है बदलाओ का युग है इसके बाद एक चीज़ की और जरूरत थी सूचना को बाहर कर देने की वो काम भी बहुत आसानी से किया गया कितनी खबरें आपको मंत्रालेयों या खोच कर लाई गई हैं आप जब अखबारों को पल्टेंगे तो ऐसी खबरें या इस तरह की खबर कर लाने वाले पत्रकारों की पहचान या नाम अब आपको याद नहीं आएगा खासकर जिसे जिस गोदी मीडिया मेरिनिस्ट्री मीडिया की में बात कर रहा हूँ और उन्हीं की बात कर रहा हूँ यहां तक ही जब जूट का हमला हुआ तो मीडिया ने जूट से लड़ाई नहीं कि दोस्ती कर ले और इस लड़ाई को लड़ा कौन? बाहर के लो और न्यूज, बूम लाईव इन सब को आउट सोर्स कर दिया गया कि जो फेक न्यूज है इसका खंडन करना इसको बताने का काम हम नहीं करेंगे क्यों? क्योंकि फेक न्यूज जो है दरसल वही सरकारी न्यूज था वो पॉलिटिकल न्यूज था तो अगर आप उस पॉलिटिकल फेक न्यूज का खंडन करते तो आप उसके निगाह में आ जाएंगे, सबका मालिक एक है, तो इसलिए और न्यूज और बूम लाईव ने ये जिम्मेदारी उठाई, आउट सोर्स हो गया ये छोटे-छोटे संगठन मीडिया और सरकार के जूट को अब फर्क करना बहुत मुश्किल है, कि ये फेक न्यूज किसका है सरकार का है या मीडिया का है, सरकार के लिए है या मीडिया के द्वारा फैलाया गया फेक न्यूज है, तो ये लोग अब लड़ रहे हैं या गोदी मीडिया भी अपने हमें सरकार का एक तरह से जूट है तो इसलिए जब आप मुहम्मद जुबैर की टाइम लाइन पर जाएंगे तो कमाल का काम मिलेगा ये अकेला नौजवान सिर्भ भारत के फेक निउस की बात नहीं इसराइल के समर्थन में जिस तरह के फेक निउस मेटिरियल का इस्तमाल होता है और जिस तरह से वो परदाफाश करता है वो कमाल की बात है तो ये सपना, ये करने का सपना मीडिया के भीतर के लोगों का होना चाहिए था पर उसका नहीं है जो हर तीस तारीफ को ट्वीटर पर अनाउंस करता है कि मुझे इतने पैसे की जरूरत है अभी एक लाख ही आये हैं आप कुछ और पैसे दे लेकिन विग्यापन और आप सब पैसा दे रहें अख़बार को वो बंद कर दीजिए आज से वो पैसा मुझे भेज दीए मैं अच्छे अच्छे शर्ट खरिद के आपको तस्वीरे भेज दूगा कि आपके उस डाइस और उपैसे देखिए कोई तो खुश है इस देश में तो वो बंद कर दीजिए नहीं तकलीफ होगी लेकिन बंद कर दीजिए वो काम और बहुत सोच समझ के बोलता हूँ तो आए दिन ये नौजवान अभी इसने और हर दिन ये जो समाचार एजंसी है एनाई इसके नियूस को वो कितनी बारीकी से पकड़ता है कई बार इस तरह से पकड़ता है कि डिलीट करना पड़ जाता है ये नाई को अपने ट्वीट से हर समय वो परदा फाश करता तो वो लगतार तो पता है कि हर समय में मीडिया के भीतर एक विशे बनता है और उस विशे के हिसाब से जो योग्य पारंगत का प्रोपेगेंडा है वो साहब का है आप उस पे हात मठ डालो ये काम करना आपका नहीं है बलकि हो सके तो उसी में से लेके कुछ अपना अपनी शाम का डिबेट निकाल लो तो आज मीडिया के जूट से लड़ने के लिए एक मीडिया चाहिए अपने दम पर आप कोई खड़ा करने की जरूरत है इसलिए कहा कि जो मौझूद नहीं है जिसका अस्तित्व नहीं है जो भारत में है ही नहीं उस मीडिया पर बोलना कितना मुश्किल है गोदी मीडिया के पत्रकारों ने अपने भीतर के पत्रकार की पहले हत्या की यह बहुत जरूरी था कि पहले अपनी संबेदनाओं को अपने पेशवर शमता को कौशल को वो मारें तब ही वो काम कर सकते थे अब वो काफी दूर निकल आये हैं हम सब को पत्रकारिता में पढ़ाया गया कि कुछ नहीं तो पांच डबलू याद रखना अब इसकी जगह एक ही डबलू है उसी से ये काम चलाते रहते हैं तो इसकी आड में वो अपने जूट को सक साबित करता है और इसने खुद को खबरों से सुचनाओं से विहीन कर लिया है लोग तंतर को जनता और विपक्ष से विहीन कर दिया है इस मीडिया के स्क्रीन पर विपक्ष और जनता अब नजर नहीं आती है इसकी खबरों का अब एक ही चेहरा है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी सुन्दर चेहरा है इस चेहरे के बगाएर उसके पास कोई और सूचना नहीं है एक नई तरह की सूचना गढ़ी गई ताकि लोगों को पता न चले कि सूचना गायव है इन दस वर्षों में प्रधान मंत्री की लोग प्रियता अलग-अलग राज्यों में घटी भी रही बढ़ती भी रही लेकिन उनके प्रती गोदी मीडिया एक समान से निरंतर निश्ठावान बना रहा क्योंकि वह उनमें समाहित हो चुका है वही उनके संबादख हैं वही उनके समाचार हैं वही उनके विचार हैं वही उनके प्रचार हैं आप सभी अचार हैं और बेकार हैं इस मीडिया में आप मोदी, बीजेपी, आरेसेस, बजरंग दल सबके गुन देख सकते हैं मगर विपक्ष को जब यह दिखाता है तो मरियल सा बताता है, उसका उपहाँ सुडाता है, विपक्ष के सवालों को कभी जगर नहीं देगा, अदानी और पुल्वामा को लेकर कभी सवाल नहीं करेगा. पुल्वामा अटैक का जब खुलासा हुआ था, सत्यपाल मलिक जी ने किया था, फॉर्मर गवर्नर ऑफ कश्मीर वो रह चुके हैं, तो उस न्यूज को दबाने के लिए एक एनकाउंटर कर दिया गया, जैर श्री राम के नारे लगा करके, अतीक एहमद का, और जब ये इंस अगर एक्स्पोज होने वाली है, तो ये बॉलिवूड के ड्रामों में उल्जा देंगे, हुआ था ना एक बार, पहलवान बेटियों की भी रवीश कुमार जी ने बात करी, विनेश फोगाट जी को आप जानते ही होंगे, उन्होंने कॉंग्रेस जॉइन किया है, उनको त सब भूली गए, हजारों ओरतों को उस हैवान ने परेशान किया था, और आज उसका कोई अता पता नहीं है, बिल्कुल सही कहा रवीश जी ने कि पहले उन गोदी आंकर्स ने अपने अंदर के पत्रकार को मारा होगा, उसका कतल किया होगा, तब जाके आज वो ये दलाली क अधर पार है, otherwise it would have been impossible, एक स्कीम चलाई हाल ही में, योगी सरकार ने, जिसके भी इंडिया के अंदर मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं, वो लोग बस एक फॉर्म भरो, हर महीना कुछ वीडियो बनाओ योगी जी के सपोर्ट में, और आठ लाग रुपय पाओ, और बना देते हैं, पैसो का लालच दे करके, हालांकि जिसके अंदर इमान है, वो ये चीज़े नहीं कर सकता है, कभी सपने में भी इस अग्रीमेंट पर साइन नहीं कर सकती हूं, या मेरे जैसे और जितने सच उजागर करने वाले यूट्यूबर्स हैं, पत्रकार हैं, जैसे क प्रग्या मिश्राजी उन्होंने ये खबर हम तक पहुचाई थी, देखो भई, योगी सरकार तो माला माल करने वाली हैं, यूट्यूबर्स को, पर सिर्फ इमान को बेचने की काबिलियत रखने वाले गैर जिम्मिदार लोग ही ऐसे स्कीम्स का समर्थन करते हैं, या उनमे भाग लेते हैं, बेहत सीरियस मेसेज हमको रवीश कुमार जी ने इस स्पीच के जरिये दिया है, इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुचना चाहिए, और सच को हक मिलना चाहिए, उजागर होने का, जूट, नफरत, ये सब सर चड़के बोल रही हैं, तो सच को भी ह हमें हक देना होगा, ख्याल रखिएगा अपना और अपने सभी घरवालों का खुश रहिएगा, सच को ऐसी सपोर्ट करते रहना है दोस्त, सत्यमेव जयते, जैहिंद